दोस्तों आपने बहुत खुबसूरत छोटे गुत्ते देखे होंगे और शायद उससे भी जादा क्यूट पैट एनिमल्स के बारे में भी आपने सुना होगा लेकिन क्या आपने एक छोटे से सफेद रंग के चमकादर के बारे में सुना है और इससे भी जादा मज़िदार आ बेबी लामा सफेद रंग का बहुत ही क्यूट आनिमल है जिसे आप अपने घर में पाल सकते हो इसकी क्यूटनेस को देखने के बाद आपका सारा स्ट्रेस खत्म हो जाएगा पुराने समय में इसे उन और बोचा ढोने के लिए पाला जाता है लेकिन आपको इसे देखकर बिल जाने वाला जानवर है नमबर 9 फिंगर मंकी दोस्तों ये छोटा और मासूम सा दिखने वाला जानवर एक मंकी है इसके छोटे साइस की वज़ा से इसे फिंगर मंकी और पॉकेट मंकी भी कहा जाता है ये ना तो कभी किसी से गुस्सा करता है और ना ही किसी पर अडैक करता इसको पालना भी बहुत आसान है, ये केबल फल फ्रूट ही खाना पसंद करता है, इसके पसंदिदा फ्रूट, एपल और बनाना है, लेकिन बात करें इसके प्राइस की तो वो 5 से 7 लाक रुपए है, नमबर 8, बेबी तमंडुआ, सफेद और काले रंग के बहुत क्यूट दि के लिए दात नहीं होते है, ये कोई भी कच्चा और ठोस पदार्थ नहीं खा सकते, इसलिए इसे जादतर रख रखाओ की जरुवत पड़ती है, नमबर 7, बेबी ताइगर, टाइगर का नाम सुनने से आप भी सोच रहे होंगे, क्या इतने खतरनाक जानवर को भी पाला ज जा सकता है, लेकिन युनाइटेट इस्टेट्स में बेबी ताइगर की मेच्योरिटी जंगल से जादा पालतू पशु के तौर पर है, दुबई में टाइगर को पालतू पशु के रूप में पाला जाता है, और इतना ही नहीं, दुनिया में टाइगर को पालने की असान नहीं है, इनकी देखभाल करना, अच्छे से ट्रेनिंग देना, इनके खाने पीने का ध्यान रखना, एक आम इनसान के बस की बात नहीं है ये एक बहुत ही खुबसूरत छोटा सा जानवर है, जो की पूरी तरह से शाकाहारी खाना खाता है, ये अपनी धीमी कती से चलने के लिए जाना जाता है, जिसकी बज़ा से इसे आलसी जानवर भी कहा जाता है बेबी स्लोट्स को बंद कमरे में रहना मुश्किल है, ये खुले मैदानों और पेड़ पौधों पर रहना पसंद करते हैं, ये इतना प्यारा जानवर है जिसकी वज़ा से दुनिया के बहुत से लोग इसको पालना चाहते हैं पाइथन का नाम पालतू पशुओं में सुनकर आपको हैरानी हुई होगी, लेकिन दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिने सापों से लगाव होता है, वे पाइथन जैसे खतरनाक जानवर को पालने से भी नहीं हिचकते, पाइथन की कुछ प्रजातियां बहुत ही सुन और सफेद रंग की धारियां होती हैं, देखने में ये बिल्ली के जैसे लगते हैं, इनकी लंबाई आठ से उन्ने से छोती है, इनका वजन तीन किलो से सत्रा किलोग्राम तक होता है, इन छोटे जानवरों को साधतर अमेरिका, कैनेडा और मेक्सिको में पाला जाता है, ये फॉक्स सहारा रेगिस्तान और अरेबिक रेगिस्तान में पाई जाती है, फैनिक फॉक्स लोमडी की प्रजाती की सबसे छोटी लोमडी है, जो बेहदी सुन्दर और मासूम है, ये 14 साल तक ची सकती है, आपको जानकर हैरानी होगी कि ये छोटी लोमडी केवल 700 से 1 किलोग अगर आप इस छोटे से जानवर को देखोगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका इसको पालने का मनना करें, ये बहुत ही छोटा और मासूम जानवर है, जिसकी मासूमयत लोगों को आगर्शित करती है, ये सफेद रंग का जानवर है, जिसकी बहुत ही खुबसूरत आखे ह इसकी एक खास बात ये भी है, कि ये कुछ उचाई तक भी उड़ सकता है, इनको खाने में फलप्रूट्स पसंद है, इनको आप पिंजरे में भी रख सकते हो आपने चमदागر के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि इनकी प्रजाती को पालतु जानवर के तौर भी पाला जाता है, ये सफेद चमदागर बहुत ही छोटे साइस के हैं, ये देखने में बहुत ही खुबसूरत और मासूम होते हैं, इनकी खुबसूरत कुछी को देखकर आपका भी इन्हें पालने का मंद जरूर करेगा इनके सफेद रूई जैसे रंग होने की वच्छा से इन्हें कॉटन बॉल पैट भी कहा जाता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कौन सा पैट सबसे अच्छा लगा और आप अब किसको पालने वाले हो साथ ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले